अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Unreal Engine 5 beginner tutorial series. इस वीडियो में हम नोड Lerp को देखेंगे कि Lerp node क्या होती है। ये नोड आएगी आपकी, अगर आप Lerp लिखो यहाँ पे, ये डिफरेंट टाइप है Lerp की। इस वक्त हम फ्लोट टाइप देखेंगे, ठीक है, फ्लोट टाइप सिंपली इस तरह। तो Lerp node की फंक्शनैलिटी क्या है कि इसमें एक इनपुट ए की वैल्यू हम देते हैं और एक इनपुट बी की वैल्यू देते हैं और थर्ड में अल्फ़ा की वैल्यू है। एक ए में हम कोई भी वैल्यू दे सकते हैं, माइनस में दे दें, ज़ीरो दे दें, हंड्रेड, थाउजेंड, वट एवर, और बी में भी इसी तरह कोई भी वैल्यू दे सकते हैं। लेकिन अल्फ़ा में हम ज़ीरो दे सकते हैं या वन दे सकते हैं। अब आउटपुट पे क्या वैल्यू आएगी ये डिपेंड करेगा कि आपकी अल्फ़ा में क्या वैल्यू है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने अल्फ़ा में ज़ीरो वैल्यू दी है, इस वक्त हमारी ए की वैल्यू है वन और बी की वैल्यू है टू और अल्फ़ा की वैल्यू है ज़ीरो। तो आउटपुट पे अगर तो यहाँ पे ज़ीरो है तो आउटपुट पे ए की वैल्यू आएगी, यानी कि हंड्रेड परसेंट ऑफ ए, ठीक है। अगर आपने यहाँ पे वन, वन वैल्यू दे दी, ओ सॉरी, वन वैल्यू दे दी तो आउटपुट पे बी आएगा, यानी कि hundred percent of B value. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि और अगर आपने ज़ीरो और वन के दरमियान यहाँ पे कोई वैल्यू दे दी तो वन ए एंड बी, यानी कि इन दो वैल्यू के दरमियान में कोई वैल्यू आउटपुट पे आ जाएगी। मतलब कि जैसे जैसे आप अल्फ़ा की वैल्यू को ज़ीरो से वन की तरफ मूव करते जाएंगे, वैसे वैसे आउटपुट पे वैल्यू ए से बी की तरफ मूव करती जाएगी। अगर ज़ीरो है तो आउटपुट पे ए आएगा, वन है तो आउटपुट पे बी आएगा, दरमियान में कोई वैल्यू दी है तो उस हिसाब से ए एंड बी के दरमियान जो भी वैल्यू बनेगी वो आउटपुट पे आएगी। प्रैक्टिकली अब हम जो है इसको देख लेते हैं। सिंपली एक्स को ही मैं ले आता हूँ, अगेन प्रिंट स्ट्रिंग, इसको हम रेड कर लेते हैं एंड यहाँ पे एक्स आ गया, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे वैल्यू आ गई। अब, अब मैंने यहाँ पे अल्फ़ा में वैल्यू दी है ज़ीरो। जब मैं एक्सप्रेस करूँगा तो आउटपुट पे ये वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है, आउटपुट पे वन वैल्यू आ रही है। अब मैं यहाँ पे वैल्यू देता हूँ वन, और देखें आउटपुट पे टू वैल्यू आ रही है। अब मैं यहाँ पे कोई दरमियान में कोई भी वैल्यू दे देता हूँ, लेट्स सपोज मैं 0.5 दे देता हूँ। अब 0.5 क्या है, 0 एंड 1 का हाफ है, तो यानी कि ए एंड बी के मिड वे हाफ कोई वैल्यू आएगी 1.5 एज एक्सपेक्टेड। अब मैं यहाँ पे 0.7 वैल्यू दे देता हूँ, तो 1.7 एनीथिंग, ठीक है। अच्छा, तो ये लर्प की बेसिक फंक्शनैलिटी है। तो इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम लर्प की वैल्यू को चेंज करेंगे यूजिंग टाइमलाइन। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।